सो नमस्कार गाइस, मैं जो है math के वीडियो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे, मैं ही बनाता हूँ। तो अब आपको हिस्ट्री के, मतलब मैंने ठाना है कि हिस्ट्री के जो इम्पोर्टेंट जो होते हैं ना चीज़ें, जो इम्पोर्टेंट पर्सनालिटीज़ है जिनसे क्वेश्चन ssc पूछता है, बार बार पूछता है, तो उस पर हम ध्यान देंगे कि 5 सीरीज़ में वीडियोज़ होंगी। अगर आपको अच्छा लगेगा तो आगे मैं कंटिन्यू करूँगा, नहीं तो देखा जाएगा। तो यहाँ पे आज हम बात कर रहे हैं राजा राम मोहन रॉय के बारे में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो राजा राम मोहन रॉय का जन्म जो है वो 1772 ईस्वी में हुआ था, ठीक है। और इनकी मृत्यु 1833 ब्रिस्टल इंग्लैंड में हुई थी। इसके बाद जो राजा राम, देखो इस वीडियो में आपको बस इंपॉर्टेंट चीज़ें मिलेंगी, कोई भी बकवास चीज़ मैं नहीं करूँगा। जितनी इंपॉर्टेंट जो एग्ज़ाम में पूछी जाती है डिट्टो वहीं मैं बात करूँगा, उसी के बारे में कोशिश करूँगा उसको इंटरेस्टिंग बनाने का, कहने का, ठीक है। तो देखो जैसे राजा राम मोहन रॉय में राजा का टाइटल है, ठीक है। तो राजा का टाइटल उनको कहाँ से मिला था? चूँकि वो राजा थे नहीं तो राजा का टाइटल कहाँ से मिलेगा? राजा का टाइटल उन्होंने यानी कि अकबर द्वितीय ने उनको राजा का टाइटल दिया था। अब यहाँ पे राजा राम मोहन रॉय के और भी नाम है, जैसे कि होता है ना बहुत लोगों के नाम अलग अलग होते हैं, 2-3 नाम होते हैं, वैसे ही इनको अलग अलग लोगों ने इनको अलग अलग नाम दिया। जैसे इन्हीं को युग दूत भी कहा जाता है, इन्हीं को the maker of modern India के नाम से भी जाना जाता है, और इन्हीं को the forerunner of Indian journalism भी कहा जाता है। ये तीनों इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो एग्जाम में पूछा जाता है। अब <clears throat> कुछ कुछ डेट्स आपको याद रखनी है जो कि राजा राम मोहन रॉय ने कुछ कुछ काम किया था जो एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। सबसे पहला 1814 ईस्वी, ठीक है। 1814 ईस्वी में राजा राम मोहन रॉय ने आत्मीय सभा बनाई थी, आत्मीय सभा, ठीक है। इसका काम था रिलीजियस रिफॉर्म्स करना। तो 1814 आपको याद रखना है, आत्मीय सभा ऑर्गेनाइज की थी, ठीक है। इसके बाद से 1817 में चल जाओ तो हिंदू कॉलेज कलकत्ता में स्टैब्लिश किया था। 1825 की बात करें तो 1825 में इन्होंने जो है वेदांत कॉलेज कोलकाता में स्टैब्लिश किया था। इसके बाद से 1828 आ जाओ, the most important, ठीक है, जो क्वेश्चन बार बार पूछ जाता है, bharmo samaj का एस्टैब्लिशमेंट। तो 1828 में इन्होंने bharmo samaj का एस्टैब्लिशमेंट किया था। और bharmo samaj, ठीक है, तो bharmo samaj के बारे में थोड़ा सा और जान लो। जैसे देवेंद्रनाथ टैगोर, बस bharmo samaj राजा राम मोहन रॉय ने इसको बनाया था, लेकिन देवेंद्रनाथ टैगोर और केशव चंद्र सेन भी इसके प्रमुख लीडर्स थे। देखो देवेंद्रनाथ जो टैगोर थे 1828 में bharmo samaj बना, देवेंद्रनाथ टैगोर, केशव चंद्र सेन बाद में आए। तो देवेंद्रनाथ जो टैगोर थे उनका एक ऑर्गेनाइजेशन पहले से था, तत्वबोधिनी समाज, ठीक है। तो तत्वबोधिनी समाज उनका पहले से था, लेकिन जो सोच था इनका देवेंद्रनाथ देवेंद्रनाथ टैगोर रविंद्रनाथ टैगोर के पिताजी थे। तो देवेंद्रनाथ टैगोर का जो तत्वबोधिनी का कॉन्सेप्ट था और जो bharmo samaj का कॉन्सेप्ट था, चाइल्ड मैरिज के खिलाफ, sati_pratha के खिलाफ काम करना, तो ये दोनों मैच कर रहे थे आपस में। इसलिए देवेंद्रनाथ टैगोर ने bharmo samaj में अपना बोरिया बिस्तर बांध के bharmo samaj में आ गए और केशव चंद्र सेन उसमें एक लीडर थे, ठीक है, बाद में जो शामिल हुए थे। अब इसके बाद से जैसे ही bharmo samaj स्टैब्लिश होता है 1828 में, तो 1829 में पहला काम होता है sati_pratha को एबॉलिश कर दिया गया। उस समय जो गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे वो कौन था? Lord Bentinck. Lord Bentinck उस समय गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया था और 1829 में sati_pratha को ख़त्म कर दिया गया यहाँ से। इसके बाद से जो इम्पोर्टेंट समाचार पत्र हैं जो आपको इम्पोर्टेंट पूछे जा सकते हैं एग्जाम में, दो समाचार पत्र बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला जो पूछा जाता है वो संवाद कौमुदी। संवाद कौमुदी जो है वो न्यूज़पेपर है जिसको बंगाली भाषा में पब्लिश किया जाता था, ठीक है। Sambad Kaumudi first. Second Mirat ul Akhbar. Mirat ul Akhbar जिसको फारसी भाषा में पब्लिश किया जाता था, ये भी एक न्यूज़पेपर है। इसके बाद से आपको ध्यान रखना है bharmo samaj पे आ जाओ अगर आप, तो bharmo samaj 1833 में राजा राम मोहन रॉय की मृत्यु हो जाती है, तो देवेंद्रनाथ टैगोर और केशव चंद्र सेन इसको संभालते हैं क्योंकि प्रमुख लीडर्स वो थे। लेकिन 1866 आते आते क्या होता है कि जो केशव चंद्र सेन थे और देवेंद्रनाथ टैगोर, इनका सोच आपस में मैच नहीं कर पाता है। जैसे कि केशव चंद्र सेन थे थोड़ा आगे का सोचते थे, यानी कि उनको इंटरकास्ट मैरिज में भी कोई तकलीफ नहीं था, बल्कि जो देवेंद्रनाथ टैगोर थे वो इसके खिलाफ थे। तो यहाँ पे अनबन होती है, 1866 में दोनों स्प्लिट हो जाते हैं। स्प्लिट होने के बाद bharmo samaj दो भागों में डिवाइड होता है, आपको याद रखना है। पहला जो भाग होता है वो होता है आदि bharmo samaj, ठीक है, जिसको देवेंद्रनाथ टैगोर लीड करते हैं, और जो दूसरा होता है वो होता है इंडियन bharmo samaj, केशव चंद्र सेन इसको लीड करते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ हो जाता है जो कि देखो ये दोनों इंपॉर्टेंट है, आदि bharmo samaj, इंडियन bharmo samaj. लेकिन केशव चंद्र सेन क्या होता है कि देखो अभी आप कोई ऑर्गेनाइजेशन बनाओ और खुद ही उसके रूल को फॉलो ना करो तो प्रॉब्लम होती है। वैसे ही कुछ हुआ केशव चंद्र सेन के साथ कि केशव चंद्र सेन ने जो रूल बनाया था कि हम चाइल्ड मैरिज के खिलाफ काम करेंगे, हम जो है sati_pratha के खिलाफ काम करेंगे, लेकिन खुद ही इन्होंने अपने रूल को तोड़ दिया। कैसे तोड़ा कि उनको एक ऑफर आया राजा की तरफ से कि राजा के बेटे के साथ उनकी बेटी की शादी कराने का। तो यहाँ पे उनकी बेटी बस 13 साल की थी और उन्होंने, केशव चंद्र सेन ने अपनी बेटी की शादी करवा दी उस राजा के बेटे के साथ। तो ऐसा हुआ कि तब तो ये रूल टूट गया, यानी कि जो भी आदमी आपके ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहा है वो आपको फॉलो नहीं करेगा। इसके कारण जो इंडियन bharmo samaj था वो भी टूट गया और एक अलग bharmo samaj बना जिसका नाम साधारण bharmo samaj था। बस इतना जानकारी आपको राजा राम मोहन रॉय से ज़रूर होनी चाहिए। इसके अलावा आपसे बाहर क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो, और अगर अच्छा लगा हो यार लाइक बनता है सब्सक्राइब कर दो अच्छा लगा हो तो। और दूसरी चीज़ कि नेक्स्ट वीडियो में हो सकता है दयानंद सरस्वती के ऊपर बनाऊँ, तो अगर अच्छा लगा हो तो आप लोग बताना जैसा भी, और हो सकता है कहीं गलती हुआ हो तो भी बताना यार, ठीक है। तो उम्मीद है, I hope that you liked it. धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।